Hello and welcome to Bitinning. साथ में मिलकर शुरू करते हैं ज़िंदगी की दूसरी इनिंग। आज का जो वीडियो है इसके अंदर मैं आपसे ये चीज़ शेयर करना चाहता हूँ कि अ, किस तरीके से जो technology है और वो किस तरीके से मूव कर रही है और technology is basically eating you know everything. मतलब इसको मैं इसका टाइटल ही मैंने इस तरीके से रखा है कि technology is eating the world. अब आप बोलोगे कि सर इसका क्रिप्टो से या ओवरऑल मेरे मेरे उससे क्या रिलेशन है, technology is eating the world, so how does that matter to me. So ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो आपको एक्चुअली एंड तक देखना चाहिए। मुझे एक ऐसा पैटर्न दिख रहा है चीज़ों के अंदर जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। वो पैटर्न कोई ऐसा नहीं कि मेरा खोजा हुआ है। जब हम बहुत सारी चीज़ें पढ़ते हैं, बहुत सारी इंफॉर्मेशन हमारे सामने आती है, तो हम क्या करते हैं उस इंफॉर्मेशन के अंदर एक पैटर्न देखते हैं। और कई बार ये होता है कि चीज़ें आपके सामने भी, ऐसा नहीं है कि इन्फॉर्मेशन आपके सामने है, लेकिन वो ऐसा होता है ना कि जैसे आपके घर में एकदम गाड़ी की चाबी नहीं मिल रही होती और अचानक कोई आके कहता है अरे टेबल पे तो वहीं तो रखी थी, आपने देखी नहीं। तो एग्जैक्टली वही सिनेरियो है कि जैसे वो पैटर्न, वो इन्फॉर्मेशन आपके सामने भी है, लेकिन वो होता क्या है कि हमें वो दिखती नहीं है, या हम कहते हैं यार पता नहीं यार, मैं दिखा ही नहीं, इग्नोर कर दिया मैंने, राइट। सो ये वीडियो इंपॉर्टेंट है, ये वीडियो आपको एंड तक देखना चाहिए। थोड़ा सा मैं ब्रीफ दे देता हूँ। देखिए 1971 से पहले आप उतने पैसे प्रिंट कर सकते थे जितना आपके पास gold है, क्लियर है। 1971 के बाद अमेरिका बॉस था, अमेरिका ने बोला भाई मैं मुझे ये मंजूर नहीं है, मैं gold स्टैंडर्ड खत्म कर रहा हूँ, अब मेरा जितना मन आएगा मैं उतना पैसा प्रिंट करूंगा। अब दुनिया के जितने भी देश थे उन्होंने बोला ओके, किसी ने रिवोल्ट नहीं किया। They were also happy, America was happy, और ये स्थिति चलती रही। स्टॉक मार्केट और इंस्टीट्यूशंस, मासेस और इन सबको पता लग गया कि यार अब पैसे की बौछार होने वाली है। जैसे ही 1971 में ये अनाउंसमेंट हुई, उसके बाद स्टॉक मार्केट बूम कर गया, gold प्राइसेस बूम कर गए, कमोडिटी बूम कर गई। क्यों? सिंपल सी बात है, जब मार्केट के अंदर एक्सेस मनी आएगी, एक्सेस पैसा आएगा, एक्सेस पैसा लोगों के हाथ में आएगा, चीजों की ज्यादा डिमांड होगी, तो चीजों की जो दाम है वो बढ़ेंगे, जिसको हम इन्फ्लेशन भी कहते हैं। और जब ये विकराल रूप ले लेती है तो हाइपर इन्फ्लेशन भी कहते हैं, जो कि हमने जिम्बाब्वे, वेनेजुएला जैसे देशों में देखा। तो लोगों लोगों ने ये समझ लिया कि यार अब जो हमें 1971 से पहले लोग इतना घबराते नहीं थे। फाइनेंशियल लिटरेसी नाम की भी अगर चीज नहीं भी आपके पास तो भी चलता था, क्योंकि आपके पास gold होता था, आपकी मनी सप्लाई यू नो उतनी ही होती थी जितना gold gold अवेलेबल था आपके पास। तो आपको पता था कि आपका जो सिर्फ अगर आप gold में भी रहोगे और कहीं कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करोगे तो भी आप जो इन्फ्लेशन है यू नो उसको मीट आउट कर लोगे, राइट। जो आपके ड्रीम है, जो आपके खर्चे हैं, उनको आप मीट आउट कर लोगे, क्योंकि gold आपको इनफ रिटर्न दे देता है अपने एग्जिस्टिंग जो मार्केट के अंदर जो प्राइसेस हैं उनको मीट आउट करने के लिए। लेकिन 1971 के बाद ये रियलाइज हो गया कि आप gold या प्रीशियस मेटल या कमोडिटी से इन्वेस्ट करने से काम नहीं बनेगा, अब हमें थोड़ा रिस्की बेट्स लेने पड़ेंगे क्योंकि जो इन्फ्लेशन का रेट है वो बहुत ज़्यादा हाई होने वाला है। अगर उसको बीट करना है तो हमें एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्टेप लेने पड़ेंगे और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिस्क का मतलब होता है कि हमें सिक्योरिटीज के अंदर इन्वेस्ट करना पड़ेगा। सिक्योरिटीज का मतलब क्या होता है, जो कंपनीज हैं उनके अंदर रिस्क लेना पड़ेगा। वहीं से जो चलन बढ़ा स्टॉक मार्केट्स का, ठीक है। और हमने देखा स्टॉक मार्केट्स उसके बाद बूम करी, पूरी दुनिया में हर देश के अंदर स्टॉक मार्केट्स बूम करी, ठीक है। अब स्टॉक मार्केट के अंदर भी जो इस वक्त, या ये कह लीजिए कि जब से technology इंटरनेट आया है और तब से अब जो हो रहा है वो ट्रेंड ये देखा जा रहा है कि technology is eating the world, technology companies are eating the world. अब मैं यहाँ पे आपको एक थोड़े से फैक्ट्स दिखाता हूँ कि क्यों आपके लिए समझना जरूरी है कि technology को आप इग्नोर कर ही नहीं सकते। Even if you are not interested in crypto say for that matter, आप कोई नॉन क्रिप्टो आदमी हो और आपको क्रिप्टो नहीं समझना, bitcoin आपको समझ नहीं आता, क्रिप्टो आपको करना नहीं है, आपको इंडस्ट्री पसंद नहीं है, आपके लिए फिर भी technology is something that you can not avoid. चाहे वो technology स्टॉक हो, चाहे वो technology कंपनीज हो, या वो technology एज अ sector हो। इसलिए ये आपको वीडियो नॉन technology, चाहे वो नॉन क्रिप्टो भी है, उनके लिए भी इंपॉर्टेंट वीडियो बन जाता है। मैं आपको थोड़े से फैक्ट्स दिखाता हूँ, उसके बाद आपको ये चीज समझ में आएगी। मैंने ये कुछ स्लाइड्स बनाई है, कुछ डेटा पॉइंट्स बनाए हैं, मैंने इसका नाम रखा है technology is eating the world, let me show you. अगर आप देखो सिर्फ 2023 की बात करते हैं, 2023 में एस एंड पी 500 मतलब अमेरिका की जो टॉप 500 कंपनीज की जो लिस्ट है, राइट, तो एस एंड पी 500 का मतलब है कि अमेरिका की जो टॉप 500 कंपनीज है वो कैसा परफॉर्म कर रही है, उनका क्या रिटर्न्स है। तो हमने यहाँ टॉप 20 कंपनीज के रिटर्न्स यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये इंफॉर्मेशन 30 जून 2023 तक की है। और अगर आप देखो इसमें एनवीडिया Semiconductors, ठीक है, इस कंपनी ने 189% का रिटर्न दिया है 2023 में। Semiconductors क्या है? Technology रिलेटेड कंपनी, मतलब बिना आपकी आज की डेट में हर चीज में semiconductor चिप्स यूज होते हैं। आप चाहे स्मार्ट वॉच ले लो, चाहे आप एलईडी बल्ब ले लो, वो एलईडी बल्ब कह रहा हूँ जो यूएसबी से चलने वाले बल्ब हो गए, चाहे आप कोई भी रिमोट से लेके स्मार्टफोन से लेके कुछ भी आप जो डिजिटल है यू नो वो उसके अंदर semiconductor चिप होते हैं। चाहे आपकी गाड़ी है, स्कूटी है, कुछ भी, कुछ भी आप आप इमेजिन करो, आपका स्मा, आपका स्मार्ट टीवी से लेके आपके जिम के जो डिजिटल पैनल से लेके हर चीज के अंदर semiconductor यूज होता है। तो एनवीडिया, इसने ये कंपनी ने अनाउंसमेंट अभी पीछे करी AI के अंदर, Semiconductors के अंदर, यू नो ये जीपीयू बनाते हैं, तो इनकी 190% का इंक्रीज है। क्यों? क्योंकि जिस हिसाब से technology से रिलेटेड चीजें बढ़ रही हैं, जिस हिसाब से हर चीज के अंदर semiconductor यूज हो रहा है, आपका डिपेंडेंस technology पे बढ़ रही है, आप हर चीज डिजिटल यूज कर रहे हो, आप जब चल रहे हो तो आपके साथ आपकी घड़ी चल रही है, हर चीज में आपकी जब semiconductor यूज हो रहे हैं, तो ये सीधा-सीधा दर्शा रहा है कि as the technology is growing, internet is growing, technology driven products and services are growing, semiconductors as industry is growing, 190% की ग्रोथ है। मेटा के अंदर internet content and information 138%, Meta जो कंपनी है अपनी, फेसबुक जिसे इंस्टाग्राम हो गया, राइट। आप यहाँ पे जो चीज मैं आपको कॉमन दिखाना चाहता हूँ, Semiconductors एक, इंटरनेट कंटेंट दो, technology से रिलेटेड है, ठीक है। अ, तीसरी या सॉफ्टवेयर इंफ्रास्ट्रक्चर ती, ती, तीसरी कंपनी technology से रिलेटेड, ठीक है। चौथी ये एक और semiconductor, ठीक है। पांचवी सॉफ्टवेयर रिलेटेड, छठी एक और कंपनी, सातवीं इंटरनेट रिटेल, आठवीं एक और कंपनी, नवी, दसवीं, ग्यारहवीं, टोटल 20 कंपनियों ने जिन्होंने रिटर्न दिया है सबसे ज्यादा एस एंड पी 500, उसमें 11 कंपनीज technology कंपनीज है। क्लियर हो गया? तो मतलब जब लोगों ने, लोग जब इन्फ्लेशन को बीट करने के लिए जब स्टॉक मार्केट की तरफ मूव कर रहे हैं, स्टॉक मार्केट में भी जो कंपनीज परफॉर्म कर रही हैं वो technology रिलेटेड कंपनीज परफॉर्म कर रही हैं। Technology का दौर है, technology के दौर में आप technology को इग्नोर कैसे कर सकते हो? क्लियर हो गया? यहाँ से प्रूव हो रहा है कि जो वेटेज है टॉप 20 कंपनीज की, जो एस एंड पी 500 अमेरिका की जो टॉप 500 कंपनीज हैं, उनके अंदर जो टॉप 20 कंपनीज हैं, उन टॉप 20 में से भी 51% कौन सी कंपनीज है? Technology रिलेटेड कंपनीज है, जिन्होंने 2023 के अंदर सबसे ज्यादा रिटर्न दिया। वर्स्ट परफॉर्मिंग कौन सी है जो सबसे बुरा परफॉर्म कर रही है? सबसे बुरे परफॉर्म करने में अगर आप देखो, बैंक्स एक, बैंक दो, बैंक तीन, ठीक है, बैंक चार, ठीक है, बैंक पांच, ठीक है, पांच तो यहाँ पे सिर्फ बैंक्स के ही हैं, oil and gas, right. So if you see five companies, you know, in worst performing, you know जो स्टॉक्स हैं, उसमें पांच जो है वो बैंक्स हैं, right. So this just shows you कि अब जो चेंज होता हुआ डायनामिक है। पहले बैंक्स और बाकी स्टॉक्स बढ़ा करते थे, अब इस दौर में जो technology ड्रिवन जो कंपनीज हैं वो बढ़ रही हैं और technology is eating the world. And अगर हम इसको इन जो शुरुआती छह महीने हैं, क्योंकि अब आप क्रिप्टो से रिलेटेड ऑडियंस है और आपको आपको bitcoin भी समझना है कि bitcoin का क्या हाल है। अगर एक पर्टिकुलर स्टॉक ने 190% का आपको रिटर्न दिया है, एक एनवीडिया, राइट, तो अगर मैं यहाँ पे बात करूँ कि ओवरऑल एस एंड पी 500 ने जो ओवरऑल इंडेक्स है, 500 कंपनीज का जो वेटेज है, उन्होंने 16% का रिटर्न दिया, नैस्डैक ने 32% का दिया है, gold ने 4% का दिया और bitcoin ने 83% का रिटर्न दिया है जनवरी 2023 से अभी तक। So bitcoin is still dominating the start of 2023। एक पर्टिकुलर स्टॉक में एनवीडिया ने, बट अगर आप ओवरऑल एस एंड पी 500 को देखो तो 16% का रिटर्न है, bitcoin 83% का रिटर्न है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, माइक्रो स्ट्रेटजी ने एक ये डेटा शेयर किया था, तो उन्होंने इस डेटा के थ्रू ये बताने की कोशिश करी कि अगर अगस्त 10 2020 से देखा जाए, जब से माइक्रो स्ट्रेटजी ने bitcoin को अडॉप्ट किया, तो 2020 से अगर देखें तो bitcoin हैज गिवन 159% का रिटर्न, एस एंड पी 500 ने 29% का रिटर्न, नैस्डैक ने 23% का, gold, bonds and silver have given a negative return. अगर मैं ओवरऑल बात करूँ पिछले 12 साल की, ये बड़ा इंपॉर्टेंट चार्ट है, पिछले 2011 से जो रिटर्न्स हैं, अगर मैं एक वेटेड मतलब एनुअलाइज रिटर्न देखें कि एनुअली हर साल एवरेज क्या रिटर्न है 2011 से, तो bitcoin has given 151% return every year, ठीक है। अब when I say every year, तो इसके अंदर ये मत पकड़ लीजिए कि ये bitcoin ने हर साल ग्रोथ है, क्योंकि 2014 में देख सकते हैं माइनस फिफ्टी एट परसेंट, दो हज़ार अट्ठारह में माइनस सेवेंटी थ्री परसेंट भी दिया है और 2022 में माइनस सिक्सटी फाइव परसेंट भी दिया है। सो इसको आप ऐसे मत पकड़े कि अच्छा हर साल दिया, नहीं, हर ये एक अगर हम पूरा एवरेज लेते हैं, 12 साल का एक इतिहास देखते हैं, तो एवरेज आ रहा है 151 पर एनम, लेकिन कुछ पर्टिकुलर साल में 2014, 18 और 22 में नेगेटिव रिटर्न्स भी दिए, ठीक है। उसके बाद हम चलते हैं नैस्डैक 100, जो अमेरिका की टॉप 100 कंपनीज हैं, उन्होंने 17.6% रिटर्न दिया है, राइट। तो अगर हम यहाँ पे जितने भी देखें, यूएस लार्ज कैप 12% रिटर्न, ऐसे कन्वर्टेबल बॉन्ड्स, gold, gold ने आपका 2% का रिटर्न दिया है, राइट, बॉन्ड्स ने 4%। तो आप यहाँ पूरा देख सकते हैं कि और कमोडिटीज ने इनफैक्ट माइनस वन पॉइंट थ्री परसेंट का रिटर्न दिया, ठीक है। So this just shows you कि एवरेज रिटर्न्स क्या आए हैं यूएस के अंदर अगर हम पर्टिकुलरली देखें, ठीक है। So so this is this just shows you that दैट हाउ technology, चाहे वो technology जो, चाहे वो Semiconductors हैं, चाहे वो technology रिलेटेड कंपनीज हैं, और चाहे वो bitcoin है, part of the technology, how they are performing, right. So अगर आप इसको इस तरीके से भी देखिए, ये भी एक इंपॉर्टेंट स्लाइड है। अगर आप देखो तो uh, ये आपके टॉप सेवन जो अब मार्केट कैप के हिसाब से जो टॉप सेवन स्टॉक्स या या, या जो कमोडिटीज हैं, तो इसमें gold और सिल्वर को एक मिनट को आप इग्नोर कर दीजिए क्योंकि gold और सिल्वर एक कमोडिटीज है, एक प्रीशियस मेटल है। लेकिन अगर हम कंपनीज की बात करें, एप्पल technology कंपनी तीन ट्रिलियन क्रॉस कर चुकी है मार्केट कैप, माइक्रोसॉफ्ट ढाई trillion technology company, Saudi Aramco oil company. तो अगर हम एक दो तीन चार पांच, मतलब टॉप सेवन में जो पांच कंपनीज, जो चार कंपनीज हैं वो technology कंपनीज हैं और एक ओनली ऑयल कंपनी है। अगर हम आगे देखें, आठवें नंबर पे अगेन technology, नौवें नंबर पे Tesla technology plus other businesses, right. ये आपका Meta, bitcoin technology, TSMC semiconductors बनाते हैं। तो अगर आप वीजा को भी लेके तो फाइनेंशियल technology ही है, क्योंकि अगर आप देखो ये टेक का इस्तेमाल करते हैं, राइट, जो मनी को एक जगह से दूसरी जगह भेजने के लिए। So they use a lot of technology, right. So Visa, TSMC, bitcoin, Meta, Nvidia, Tesla, so all these are like, मतलब मैंने आपको चौदह कंपनियां दिखाई, चौदह में से जो डोमिनेंस है वो technology कंपनीज का ही डोमिनेंस है। सो दिस जस्ट शोज कि how technology is eating the world. सारा जो वेल्थ है how that is going towards technology. मैं यहाँ पर्टिकुलर bitcoin की बात नहीं कर रहा हूँ, bitcoin एक technology का ही पार्ट है, इसको इस तरीके से समझिए। हम यही तो बात कर रहे हैं कि bitcoin का जो फंक्शन है वो decentralise, you know, immutable, censorship resistant एक एसेट क्लास है और पेमेंट नेटवर्क है, यू नो, तो वो एक पार्ट ऑफ द technology ही तो है। हम यहाँ ओवरऑल जो बात कर रहे हैं कि पूरी दुनिया की जो वेल्थ है इस वक्त वो पूरी की पूरी अट्रैक्ट हो गई है technology की तरफ, राइट? चाहे technology कंपनीज है या technology स्टॉक्स है या bitcoin है, right. So can you afford to ignore technology? No, you can't. So अगर यहाँ तक वीडियो अगर पसंद आए तो please hit the like button. मतलब ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो यहाँ मैसेज मैं देना चाह रहा हूँ, आई होप कि वो आपको मैसेज मिला। मैसेज सिंपल है, मैसेज सिंपल है कि आप technology को इग्नोर नहीं कर सकते, चाहे वो आपकी एसेट क्लास के अंदर technology के स्टॉक्स हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं या bitcoin है। अब bitcoin बेसिकली क्या कर रहा है, bitcoin ने एक ऐसी technology है, जितनी भी टेक्नोलॉजीज की मैंने यहाँ बात करी है सब जो भी फंक्शंस कर रही है वो एक कॉर्पोरेशन है, इनके पीछे एक कंपनी है, एक यू नो एक ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स हैं, यू नो जो उस, उन कंपनीज को रन कर रहे हैं, वहाँ कंपटीशन है, सब चीजें हैं। bitcoin की एक यूनिक स्टैंडिंग है, राइट। bitcoin की एक यूनिक स्टैंडिंग इस तरीके से कि वो अपने जो स्टोर ऑफ वैल्यू अल्टीमेटली जो जितनी भी technology कंपनीज क्या कर रही हैं कि आपकी लोग वहाँ पे सर्च कर रहे हैं कि यार मैं एनवीडिया के स्टॉक में पैसा लगा देता हूँ, या मैं या मैं और यू नो technology कंपनीज में पैसा लगा देता हूँ अच्छे रिटर्न के लिए, राइट। एक होड़ मची हुई है कि यार अच्छा रिटर्न के लिए मैं स्टॉक मैं technology स्टॉक्स में पैसा लगाता हूँ। लेकिन bitcoin का क्या है कि bitcoin एक ऐसी technology है, एक ऐसी एसेट क्लास इमर्ज हो रही है जो कि जिसको ये देखा जा रहा है कि जो gold की जो प्रॉपर्टीज है वो सारी प्रॉपर्टीज उसमें अवेलेबल है, लेकिन उसका जो सबसे बड़ी जो चीज है वो ये कि जैसे gold gold रेयर है बट स्केर्स नहीं है, राइट। लेकिन यहाँ पे जो bitcoin है उसका एक फिक्स सप्लाई है, राइट। और स्टोर ऑफ वैल्यू की तरह जिस तरीके से जो वेल्थ है वो ड्राइव हुई प्रीशियस मेटल से स्टॉक मार्केट की तरफ, राइट, और स्टॉक मार्केट में भी technology कंपनीज की तरफ, राइट। तो अब जो फ्यूचर में जो रियली जो स्टोर ऑफ वैल्यू के तौर पे जो technology को देखा जा रहा है कि एक डिजिटल कमोडिटी के रूप में जिसको देखा जा रहा है वो है bitcoin. क्योंकि इतनी सारी technology कंपनीज के अंदर हमने देखा कि bitcoin की एक यूनिक स्टैंडिंग है जो कि हार्डली अभी अगर आप देखो तो कितना चौदह पंद्रह साल ही हुए हैं bitcoin को, राइट। सो ये यहाँ पे मैं समझाने की कोशिश कर रहा था, एक पैटर्न आपको बताने की कोशिश कर रहा था कि technology is eating the world. When I say eating the world, it is accumulating, it is attracting the wealth. जब हम AI की बात करते हैं तो चाहे वो लेटेस्ट ट्रेंड्स चेंज होते रहते हैं, राइट, बट अगर आप देखो तो जो डोमिनेंस है वो technology कंपनीज का डोमिनेंस है, राइट। जो रिटर्न्स आ रहे हैं वो technology कंपनीज में रिटर्न आ रहे हैं। जो रिटर्न्स अभी तक एप्पल, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट इन सबने दिए हैं वो अनपैरेलल रिटर्न्स है, राइट। सो bitcoin को अगर आप technology की श्रेणी में, में और technology की लेंस से देखोगे तो आपको क्लियर हो जाएगा कि technology is going to dominate. And how about a technology which is decentralized, immutable, censorship resistant, fixed in supply, which is a payment and a payment network as well, right? And the biggest part is open to all. Anybody can participate from anywhere. ठीक है, with this thought, thank you very much. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, इंफॉर्मेशन पसंद आई हो तो प्लीज कमेंट जरूर करेगा, लाइक करेगा। फिर से ऐसी किसी एक टॉपिक के साथ, इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ फिर से मुलाकात होगी। तब तक थैंक यू।